कैसे हैं सभी, आप सभी का ट्रिपल एम लाइव एप्लीकेशन पर स्वागत है और मनीषोमेट्री यूट्यूब चैनल पर भी स्वागत है। आप सभी के लिए आज का जो टॉपिक है वो है प्रोबेबिलिटी, मतलब प्रायिकता। आप सभी को प्रायिकता थोड़ा सा कठिन लगती है। कुछ बच्चों ने कहा कि सर इसका वीडियो बना दीजिए, तो मैं आप सभी के लिए आज जो क्लास लाया हूँ ये बहुत इंटरेस्टिंग है आपके लिए और इम्पॉर्टेंट है पेपर के लिए। आपको बता दूं कि यूपीएसआई में यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। बैंकिंग सेक्टर में जितने भी एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो आरआरबी हो, चाहे वो आईबीपीएस पीओ हो, एसबीआई पीओ हो, मतलब बैंक से संबंधित जो भी एग्जाम्स हैं उसमें प्रोबेबिलिटी पूछी ही जाती है और स्टेट लेवल के किसी भी पेपर में पूछ भी सकता है और नहीं भी पूछता है, लेकिन आपके यूपीएसआई में ज़रूर पूछा जाएगा। और जितने भी आने वाले बैंकिंग के एग्जाम्स हैं उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और मेरा पूरा विश्वास है आप अगर ये पूरा वीडियो देखते हैं तो आपको आज के बाद इस टॉपिक से संबंधित कभी भी कोई दिक्कत नहीं रहेगी। ऐसा कुछ नहीं है इस टॉपिक में जो आपको कभी दिक्कत करे, बस आपको धीरे-धीरे चीज़ों को समझना है और उस चीज़ को आ, सोचना है और एग्जाम में सॉल्व कर देना है। एक्चुअल में होता क्या है, प्रोबेबिलिटी एक संभावना होती है, पॉसिबिलिटी होती है। जैसे मैं आपसे कहूँ कि आप तैयारी कर रहे हैं, आपके सामने दो कंडीशंस हैं, या तो आपको जॉब मिलेगी या तो आपको जॉब नहीं मिलेगी, लेकिन जॉब मिलने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है, क्योंकि अगर आप तैयारी करते हैं, अच्छी तैयारी करते हैं, अगर आप 50% तैयारी करते हैं, मान लो आधी तैयारी करते हैं, तो आधी तैयारी में क्या हुआ कि अब मान लो जॉब मिलनी है, जॉब मिलनी है और नहीं भी मिलनी है, तो उसमें दो कंडीशंस होती हैं। अगर आप आधी तैयारी करते हो तो 50% चांस होता है, ऐसे बोलते हैं ना 50% चांस लग रहा है यार, क्योंकि मैंने 50% ही एफर्ट किया है, 50% ही मेहनत किया है, मतलब 1/2 है ना। 50% का मतलब होता है 1/2, मतलब दो कंडीशंस हो सकती हैं, या तो हम पास हो सकते हैं या तो हम फेल हो सकते हैं, या तो हम सक्सेस हो सकते हैं या तो सक्सेस नहीं हो सकते हैं। बात समझ गए? अगर हम मैच खेलते हैं तो आप मैच जीत सकते हैं या तो हार सकते हैं, दो में से एक कंडीशंस होती है, या तो जीतते हैं या तो हारते हैं, आइदर और चलता है। इसी को बोलते हैं प्रोबेबिलिटी। अब इसमें बहुत सी कंडीशंस होती हैं, मान लो बावन ताश के पत्ते हैं तो ताश के पत्तों पे भी होता है, डाइस पर भी होता है, पासा पर भी होता है, कॉइन्स पे भी होता है, सिक्के पर भी होता है और जनरल क्वेश्चंस भी होते हैं। मतलब आपको ये नहीं कह सकते कि एग्जाम में कहाँ से पूछेगा, हो सकता है डाइस से पूछ ले, हो सकता है कार्ड नंबर ऑफ कार्ड से पूछ ले, ताश के पत्तों से पूछ ले, है ना, या डाइस से पूछ ले, पासा हो गया, कॉइन्स हो गया, या अदर जो है कोई रेस से पूछ ले कि उसके खेलने की प्रतियोगिता, एक खेल की प्रतियोगिता में उसको जीतने की संभावना, हारने की संभावना, उस पर क्वेश्चन आ सकता है। तो मतलब यह है क्वेश्चंस कहीं से भी आ सकता है, आपको पता होना चाहिए कि प्रोबेबिलिटी होती क्या है। तो जैसे मैं आपको बताऊं कि प्रोबेबिलिटी क्या होती है, तो जैसे मैं आपसे कहूं कि सबसे पहले आप ये जान लो कि प्रायिकता के बारे में समझो, प्रायिकता क्या होती है। तो जैसे मैं कहूं आपसे प्रायिकता, तो डालिए हेडिंग कॉपी पे प्रायिकता, तुरंत डालिए हेडिंग और कॉपी लेके बैठिए, आज के बाद कभी आपको दिक्कत नहीं होगी। प्रायिकता होती क्या है, प्रोबेबिलिटी।
प्रोबेबिलिटी होती क्या है? प्रोबेबिलिटी का मतलब होता है कि पीई ये बराबर होता है N E upon N S. आपने खूब पढ़ा होगा सूत्र कि इसका फार्मूला होता है N E upon N S. बहुत ज़्यादा ये फार्मूले आपने पढ़ रखे हैं, N E upon N S. अब ये चीज़ देखो, N E upon N S जो है इसमें एन ई क्या है और एन एस क्या है। तो ये तुम्हारा इवेंट्स होती हैं, जो घटनाएं घटित होती हैं, जो आपको आपको चाहिए, मतलब फेवरेबल कंडीशंस होती हैं, जो हमारे फेवर में होती हैं। एन एस का मतलब होता है टोटल कंडीशंस होती हैं, नंबर ऑफ सैंपल स्पेस होता है, टोटल घटनाएं जो घटित होती हैं, कुल कंडीशंस कितनी हो सकती हैं। जैसे मैंने बोला कि अगर आपको एग्जाम दे रहे हैं तो आपके सामने दो कंडीशंस हैं, या तो आप फेल होंगे या तो आप पास होंगे, तो जो एन एस हो गया वो टू हो गया। लेकिन अगर हम कहें आपके पास होने की संभावना क्या होगी, तो एनी का मतलब होता है दो, एक ही कंडीशन है आपके पास होने की, दो कंडीशंस नहीं है पास होने की, एक ही कंडीशन है, तो एक बटा दो हो जाता है। बात समझ गए? तो अब जो है आपको मैं बता दूं, अब आप ध्यान से समझना, एक एक चीज़ आपको हम समझाते हैं। अब N E upon N S हो गया, तो आपके सामने क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से बनते हैं। या तो पहला पहला आपको नंबर ऑफ कॉइन्स सिक्कों पर आता है। पहला कहाँ से बोलेगा बेटा? पहला तो सिक्कों पे पूछेगा सवाल, मतलब कॉइन्स पे पूछेगा। दूसरा आपसे पूछ सकता है डाइस पर, पासा पर पूछ सकता है। दूसरा आपको कहाँ से पूछ सकता है? पासा पर, डाइस पे पूछ सकता है। तीसरा आपको नंबर ऑफ कार्ड्स पे पूछ सकता है, ताश के सिक्के जो होते हैं, सॉरी ताश के पत्ते, ताश के पत्तों पर आ सकता है सवाल, और अन्य भी आ सकते हैं। चौथा मतलब अन्य, अदर्स भी आ सकते हैं। यहां से तुम्हें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब देखो ये चीज़ समझना, जैसे मैं आपसे कहूँ, थोड़ा समझाऊंगा उसके बाद क्वेश्चंस करा दूंगा आपको। जैसे मैं आपसे कहूँ कि जैसे आपसे पूछे कॉइन्स पे अगर मान लो बात करें, अगर कॉइन्स की बात करें तो कॉइन्स में देखो ये मान लो सिक्का है, अब सिक्के में या तो हेड होगा, अगर एक सिक्के की बात करें, अगर एक सिक्के की बात करें और दूसरी कंडीशन क्या होगी, टेल होगी, तो टोटल कंडीशन कितनी हुई, टोटल जो कंडीशन हुई वो ध्यान समझना, टोटल जो कंडीशन हुई वो कितनी हुई, इसी को एनएस बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, इसी को एनएस बोलते हैं। कितनी कंडीशन हुई, दो। अब मैं बोलूं हेड आने की प्रोबेबिलिटी बताओ, हेड मतलब सिर आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो एक ही होगी। तो ये जो एनी होगा इसको एक बोलेंगे। अगर हेड की प्रोबेबिलिटी पूछें तो वन बाई कुल कंडीशन प्रोबेबिलिटी क्या हो गई, वन बाई टू। होने की संभावना ये होती है, होने की संभावना, होने की संभावना। बहुत ध्यान समझना, बहुत बेसिक से समझाऊंगा और हर क्वेश्चन समझा दूंगा, चाहे जितना हाई लेवल सवाल हो, परेशान मत होना, बस धीरे से धीरे से समझते रहना। स्कूल की तरह से स्कूल में पढ़ाई होती है बिल्कुल वैसे समझना है। और आप सभी लोग अगर इसको शेयर करते रहोगे और दूसरे बच्चों को तक मुझे जोड़वाते रहोगे तो मैं कंफर्म बता रहा हूँ कि आने वाले वीडियोज़ में आपको बहुत अच्छे अच्छे देने वाला हूँ। लेकिन इस वीडियो को आपको शेयर करना है और जितना ज़्यादा हो पाए शेयर करिए, क्योंकि मैं दूसरा वीडियो जो प्रोबेबिलिटी का बनाऊँगा तभी अच्छा बना पाऊँगा जब आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करवा देंगे, ठीक है। तो होने प्रोबेबिलिटी, अब देखो अब आपको ये करना है, अब एक आपने पढ़ा होगा कि होने की प्रोबेबिलिटी और प्लस ना होने की प्रोबेबिलिटी, ये बार लगा देते हैं इस पर, ये बराबर होता है वन, इसको बोलते हैं ना होने की प्रोबेबिलिटी। क्या बोलते हैं? ना होने की संभावना, ना होने की संभावना, ना होने की संभावना। अब ये चीज़ देखो, अगर मान लो आप, आपके पास पांच कंडीशन है, आपके पास क्या है, पांच कंडीशन है, उसमें से एक के होने की संभावना है तो चार के ना होने की संभावना है, कुल जोड़ कितना हुआ, पांच हुआ। इसलिए कुल क्या होता है, होने की संभावना, ये होने की संभावना और ना होने की संभावना, कभी भी ये बार लगा देते हैं, ये वन होता है। तो कभी होने की संभावना पूछता है तो वन माइनस ना होने की संभावना हो जाती है। अगर आपको पी पूछता है होने की संभावना, अगर आपसे पूछता है कि होने की संभावना क्या होगी तो वन माइनस क्या हो जाएगा, ना होने की संभावना, ना होने की संभावना। और ना होने की संभावना अगर आपसे कभी पूछता है तो वन माइनस होने की संभावना। ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ठीक। अब देखो ये तो हो गया ये चीज़, अब ये चीज़ देखना अगला समझना जरा। अब मान लो आपसे मैं बोलूँ ये तो एक सिक्का था, अगर आपके पास दो सिक्के होंगे, कितने सिक्के हो जाएं, अगर आपके पास दो सिक्के हों तो दो सिक्के कितने होते हैं, दो सिक्कों की बात करेगा तो कुल कंडीशंस कितनी होंगी, कुल कंडीशन होंगी चार। दो सिक्के उछाले गए तो इस पे हेड आ सकता है, इस पे क्या हेड आ सकता है, पहले वाले पे हेड आ सकता है, दूसरे पे टेल आ सकता है, पहले पे टेल आ सकता है, दूसरे पे हेड आ सकता है, पहले पे टेल आ सकता है, दूसरे पे भी टेल आ सकता है। कुल कितनी कंडीशन हो गई, चार। इसको बोलते हैं एनएस, जो प्रायिकता में बटे में लिखा जाता है, ये मैंने कहा है टोटल कंडीशंस होती हैं। क्या होती हैं बच्चों, टोटल कंडीशंस होती हैं। तो टोटल कंडीशंस कितनी हो गई ये। अब मान लो सिक्कों के लिए अगर आपको दिक्कत होगी, मान लो तीन सिक्के पूछ लेता है, चार सिक्के पूछ लेता है, पांच सिक्के पूछ लेता है, मान लो दस सिक्के पूछ लेता है, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना होगा कि ये आप कहाँ तक बनाओगे, तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो ये ध्यान से लिख लो, सिक्कों के लिए जो एनएस होता है, सिक्कों के लिए जो एनएस होता है वो टू की पावर एन होता है। ये सिक्कों के लिए जो एनएस होता है वो क्या होता है, टू की पावर एन होता है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। अब मान लो दो, दो सिक्के हैं तो कितना हो जाएगा, दो की पावर एन मतलब कितना हो जाएगा, दो की पावर दो। कितनी कंडीशन हो गई, चार कंडीशंस हो गई। कितनी कंडीशंस हो गई, चार कंडीशंस हो गई। आई बात समझ में, सभी को बात समझ में आ रही है? कितनी कंडीशंस हो गई, चार कंडीशंस हो गई, है ना।
है ना। अब देखो, अब मैं अगर बात करूं आपसे, एनी आपको कंफर्म हो गया। अब मैं कहूं एक दोनों पे हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या हो गई, दोनों पे हेड भैया एक कंडीशन है, दोनों पे टेल की एक कंडीशन है, कम से कम एक हेड। अब देखो लैंग्वेज पढ़ लो, अब यहीं से आपको सिखा दूंगा सभी कंडीशंस। देखो जैसे दो सिक्के हैं, बहुत ध्यान समझना, अगर दो सिक्के हैं, ठीक, दो सिक्के उछाले गए, एट रैंडम बोलता है, एट रैंडम मतलब होता है कि एक ही साथ, एट रैंडम मतलब होता है एक ही साथ, है ना, एक साथ मतलब आगे पीछे नहीं, एक साथ, एट रैंडम, है ना। अब देखो दो सिक्के उठा उछाले गए, तो ये बताओ एन एस क्या हुआ, एन एस हुआ दो की पावर टू बराबर कितना हुआ, चार हुआ। एन एस कितना हुआ, दो की पावर दो कितना हुआ, एन एस हुआ तुम्हारा चार, है ना। अब देखो तो ये चार कंडीशन कौन बनी, अभी बनाया था मैंने, हेड हो सकता है, हेड हो सकता है, पहले में हेड दूसरे में टेल, पहले में टेल दूसरे में हेड, दोनों में टेल, है ना। अब देखो अगर मैं बोलूं कि कम से कम एक हेड, तो कम से कम जब बात करता है, कम से कम एक हेड, कम से कम एक में हेड, एक में हेड पूछे अगर मान लो, तो कम से कम एक में हेड मतलब होता है कि एक में भी हो सकता है और दोनों में भी हो सकता है। तो कितनी कंडीशन हो गई, एक, दो और तीन, मतलब तीन बटा चार, ये हो गया इसका उत्तर कम से कम वाला। आइए कैसे करोगे, तो जब कम से कम पूछता है तो इसको ना कर दिया, कम से कम एक में हेड है तो कम से कम एक में हेड है, अगर सीधे आंसर लाना है तो कम से कम एक में हेड है तो किसी में भी ना करो, किसी में भी हेड ना करो और माइनस कर दो। तो किसी में हेड वाली कंडीशन कितनी होगी, एक ही होगी, तो वन हो गई, वन बाई फोर हो गई, ये किसी में भी हेड नहीं है और कम से कम एक चाहिए तो वन माइनस कर देंगे, तब भी तुम्हारा तीन बटा चार हो जाता है ये, ठीक। ये ध्यान रखना, अभी सवाल कराएंगे सीख जाओगे। अब ध्यान रखना अगर कभी एंड लिखा है तो एंड का मतलब होता है गुणा और अथवा लिखा है इसका मतलब होता है प्लस, इसको ध्यान रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज़ को। जैसे मैं कहूँ कि दो सिक्के हैं मान लो, बहुत एग्जाम्पल समझना, दो सिक्के हैं बेटा, है ना, दो सिक्के उछाले गए, दो सिक्के क्या किए गए, उछाले गए। अगर दो सिक्के उछाले गए और मैं कहूँ कि जो है एक में हेड तथा एक में टेल, एक में टेल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो एक में हेड, दो कंडीशन सिक्के हैं तो टू सी वन हो जाएगा, एक में आ चुका है तो अब अगले में टेल चाहिए तो मैं तथा लगा है तो यहाँ एक सिक्का फिक्स वन सी वन हो जाएगा, बाई कितना हो जाएगा टू, फोर कंडीशंस हो जाएंगी, तो दो बटा कितना चार, कितना वन बाई टू। अगर तथा लगा है तो एंड होता है और दो में से एक फिक्स हो गया, एंड का मतलब होता है अगर पहला वाला फर्स्ट वाला फिक्स हो गया तो दूसरे वाले में उसकी संख्या क्या हो जाएगी कम। अगर दो कर सिक्के हैं, एक में हेड आ चुका है तो बचा अब एक सिक्का, तो एक में एक ही टेल आएगा।
ये सब चीज़ें अभी सवाल कराएंगे आपको सब क्लियर हो जाएगा। अब देखो आपके सामने मैंने कुछ लिख रखा है, किसी घटना के होने की संभावना को प्रायिकता या संभाव्यता प्रोबेबिलिटी कहते हैं। सांख्यिकी, गणित, विज्ञान, दर्शन शास्त्र आदि क्षेत्रों में इसका बहुतायत से प्रयोग होता है। ठीक है, ये इंग्लिश में हो गया। इसका वैसे ये एन वही पी हमने लिख रखा है और ये एन का मतलब होता है एन एस। वैसे ये याद करो पी बटा एन ई बटा एन एस, ये क्या होता है, प्रोबेबिलिटी होता है। इसको याद रखो, ये सूत्र वही है, बस इसका सिंबल चेंज है। एग्जाम्पल इंटरव्यू होता है, here probability of passing the interview is one by two और फेलिंग का भी वन बाई टू होता है। By a trial B mean performing a random experiment, है ना। फिर क्वेश्चंस बेस्ड ऑन फॉलोइंग, इन पर आधारित होता है। सिक्का उछालना, टॉसिंग, है ना, अ फेयर कॉइन, पासा फेंकना, रोलिंग एंड अनबेस्ड डाइस, है ना। और फिर कार्ड के समूह के विभिन्न प्रकार से कार्ड निकालना, drawing a card from a pack of well shuffled cards, है ना। बैग में रखी, बैग में रखी अलग अलग रंग की गेंदें, जो गेंदें होती हैं बैग में रखी होती हैं। अब मान लो इसमें लाल है, रेड है, ब्लैक है, ग्रीन है। अब रेड की प्रोबेबिलिटी निकालनी क्या होगी, कभी ब्लैक की पूछेगा, कभी कुछ और पूछेगा। तो ये सब क्वेश्चंस आपको कराए जाएंगे। आप बस निश्चिंत होकर के शांति से एक एक चीज़ हमारी समझते रहिएगा, देखना प्रोबेबिलिटी के आप मास्टर हो जाएंगे। सिलेक्शन तो दूर है, आप दूसरों को भी समझा देंगे, क्योंकि हमारा पढ़ाने का तरीका आपको पता है कि मैं चैप्टर के बिल्कुल तह तक जाता हूं और टॉप लेवल तक पहुंचा देता हूं, है ना। ये देखो एग्जाम्पल कॉइन्स पर दिया है मैंने, नंबर ऑफ कॉइन्स हैं, सेट ऑफ एक्सपेरिमेंट है, मतलब कितने हो सकते हैं, संभव वन है तो दो, वही जो एन एस हमने बताया है, तो एन एस क्या होता है, टू की पावर एन होता है, होता है। तो यहाँ पर एक सिक्का है दो होंगे, दो सिक्के हैं तो चार होंगे, तीन सिक्के हैं तो आठ होंगे, चार सिक्के हैं तो सोलह, ऐसे चलता रहेगा। प्रोबेबिलिटी कैसी होती है ये सब आप इसमें पढ़ना बाद में, है ना। अभी क्वेश्चंस देखो, मैं आपको बताऊं तो क्वेश्चन नंबर एक को ध्यान से देखो क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है जब चार सिक्के उछाले जाते हैं तो तीन पर हेड, तीन पर, तीन पर हेड और एक पर टेल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। हमसे बोला है एंड, बहुत ध्यान समझना, अब आपकी कहानी शुरू हो जाती है। जब हम इसके सॉल्यूशन की बात करेंगे तो बहुत ध्यान समझना, जब चार सिक्के उछाले जाते हैं तो सीधे समझ लो, जब प्रोबेबिलिटी हमसे पूछेगा, पी मतलब प्रोबेबिलिटी, ठीक, तो पी जब पूछेगा तो कुल कन चार सिक्के, पहले देखा करो कितने सिक्के हैं, कितने सिक्के हैं, चार सिक्के हैं। तो नीचे क्या होगा, तो दो सिक्कों के लिए क्या बोलते हैं, टू की पावर फोर एन होता है, टू की पावर एन लेते हैं तो क्या लोगे, टू की पावर फोर, क्योंकि एन कितना है, चार है, तो दो की पावर चार कितना हुआ, सोलह, नीचे तो सोलह हो गया भैया। अब कहता है तीन पर हेड, कितने पर हेड, तीन पर हेड और एक पर टेल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। अब तीन पर हेड बोला है तो सिक्के कितने हैं बोलो, चार, और तीन पर हेड मतलब अब देखो एनसीआर लगेगा, क्या लगेगा, एनसीआर। ये हम आपको पढ़ा चुके हैं, factorial n upon factorial r into factorial n minus r, ये फार्मूला होता है इसका।
बात समझ गए। अब देखो तीन पर हेड तो कितने सिक्के हैं, चार, तो फोर सी थ्री हुआ। अगर एंड है तो गुणा होगा। फिर मैंने कहा था अगर चार में से तीन सिक्के फिक्स हो चुके हैं, चार में से तीन सिक्के एंड में फिक्स हो जाता है। मैं एग्जांपल समझाऊं, एक और आपको एग्जांपल समझाऊं, बहुत मजा आएगा। जैसे मैं आपसे कहूं आपको लखनऊ या प्रयागराज जाना है, लखनऊ या प्रयागराज जाना है, तो आप किसी में से एक जगह जाओगे, या तो यहाँ या तो यहाँ, मतलब कोई इसमें फिक्स नहीं होता है। मतलब लखनऊ भी फिक्स, अब मान लो इसमें अथवा में कहीं भी जा सकते हो, तो कोई फिक्स नहीं है। मैं कहूँ लखनऊ तथा रीवा जाना है, मैं बोलूँ लखनऊ तथा रीवा जाना है, तो लखनऊ तथा रीवा जाना है तो क्या होगा, लखनऊ अगर जाना है तो रीवा भी जाना है। मैं कहूँ बोलूँ प्रयागराज तथा, बोल दूँ प्रयागराज तथा रीवा जाना है, इसका मतलब ये हुआ कि आपको प्रयागराज भी जाना है। अगर आप प्रयागराज जा चुके हैं, अब प्रयागराज नहीं जाना है, अब आपको सिर्फ और सिर्फ रीवा जाना है। बात समझ गए। लेकिन अगर प्रयागराज अथवा रीवा जाना है तो आपके सामने कंडीशंस है कि अगर प्रयागराज गए हो तो अभी आपको रीवा भी जा सकते हो और नहीं भी जा सकते हो, मतलब कंडीशन फिक्स नहीं है, अभी कंडीशन फिक्स नहीं है। लेकिन अब प्रयागराज जाना है तथा रीवा जाना है, तो प्रयागराज जा चुके हो, अब सिर्फ कहाँ जाना है, सिर्फ रीवा जाना है। तो अथवा की कंडीशंस में क्या होता है, ये फिक्स नहीं होता है। यहाँ भी जा सकते हो, ये फिक्स नहीं होता है, दोनों में कोई फिक्स नहीं होता है। यहाँ पर एक जगह अगर एक हो आए हो तो वो फिक्स हो जाएगा, दूसरा वाला नहीं फिक्स हो, दूसरा वाला बाद में फिक्स होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ जैसे मैं बोला हूँ तो चार में से तीन कंडीशन फिक्स हो गई, तो चार सिक्के हैं, दो तीन चार, अब तीन सिक्के ये क्या हो गए, ये फिक्स हो गए। अब बचा एक सिक्का, तो एक सिक्के में एक ही बार टेल आएगा। अब यह एनसीआर हम आपको पढ़ा चुके हैं कि जब डिफरेंस वन होता है एन आर में, एन तथा आर में जब डिफरेंस वन होता है तो उत्तर कितना होता है, एन होता है। एनसीआर में जब डिफरेंस वन होता है तो आंसर क्या होता है, एन। मैं लिखवाया था, पूरा वीडियो देखो मेरा, परमुटेशन का भी पढ़ाया हूँ मैं और कॉम्बिनेशन पूरा पढ़ाया हूँ, पूरा अच्छे से देखना उसको। तो एनसीआर में अगर एन माइनस आर बराबर वन है तो इसका उत्तर होता है एन, अगर आर भी बराबर वन है तो भी इसका उत्तर होता है एन। ये सब चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ, आप इन चीज़ों को ध्यान रखा करो, अच्छे से पढ़ो इसको, है ना। अब देखो, अब यहाँ पर जो है एक कितना हुआ, चार, तो चार गुणे कितना हो जाएगा, एक बटा कितना, सोलह, तो चार चौको सोलह, उत्तर आएगा एक बटा चार। अब बताओ ये क्वेश्चन क्या आपसे कभी गलत होगा? आज के बाद कभी गलत नहीं होगा आपसे। क्यों? क्योंकि आपको सिक्के पर पता हो गया है कि नीचे क्या होगा, दो की पावर चार होगा, जितने सिक्के होंगे उसका दो की पावर चार लेना है।
या दो की पावर एन लेना है, जितने सिक्के होंगे। और तीन पर हेड बोला है तो कितने सिक्के हैं, चार ही सिक्के तो हैं, और तीन पर हेड कितना हो गया, four C three N C R, चार सिक्के मतलब ये एन चार है और तीन हमें हेड लाना है तो आर बराबर कितना हो गया तीन, तो फोर सी थ्री। हम एंड अगर होगा, ध्यान रखना क्या होगा, एंड अगर होगा तो तीन पर आ चुका है, मतलब ये अब तीन नहीं लेंगे, अब सिर्फ एक कंडीशन लेंगे तो वन सिक्के पर एक भी बार टेल आ सकता है। ये था इसका सोल्यूशन। आप सबको समझ में आया होगा और इसको शेयर कर दो मेरे भाई, जिससे मैं दूसरा वीडियो आपको बहुत खतरनाक बना के दूं। मेरे व्यूज आपको बढ़वाने हैं, ये आपकी जिम्मेदारी है। अगर आप चाहते हो कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक अच्छी क्वालिटी के साथ वीडियो दिए जाएं तो आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो और सब्सक्राइब भी करवा दो अगर नहीं की अभी तक है। और कम से कम दोस्तों को बताओ इस चीज़ के बारे में कि ट्रिपल एम एजुकेशन हब लखनऊ में चलता है और ऑफलाइन क्लासेस भी हमारी स्टार्ट हो चुकी हैं कपूरथला लखनऊ पर और सीतापुर में सदौली ब्रांच पर। चलो फटाफट जो है अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो फटाफट दूसरा क्वेश्चन अभी आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा। जब पांच सिक्के उछाले जाते हैं, अपने आप सोचो पांच सिक्के उछाले जाते हैं तो बताओ अच्छा नीचे कितना लिखोगे, तो नीचे लिखोगे दो की पावर पाँच। जब पांच सिक्के उछाले जाते हैं तो नीचे कितना लिखोगे बताओ भाई, अगर पांच सिक्के उछाले जाते हैं तो क्या करोगे, नीचे लिखोगे कितना, अगर जो है पांच सिक्के, कितने सिक्के उछाले जाते हैं, पाँच। अब देखो P हमें चाहिए, क्या चाहिए, P, तो नीचे कितना लिखोगे, नीचे लिखोगे तुम दो की पावर पाँच, कितना लिखोगे, दो की पावर पाँच। अब ऊपर क्या लिखना है, बोला है तीन पर हेड और दो अथवा है। देखो यहाँ इंग्लिश में क्या लिखा है, और लगा है, मतलब यहाँ अथवा लगा है, ठीक। और तीन पर हेड अथवा दो पे टेल। अब देखो तीन अथवा लग गया है, कितने हैं, पांच सिक्के हैं, तो तीन पर हेड तो फाइव सी थ्री, अथवा का मतलब प्लस होता है, लेकिन यहाँ तीन फिक्स नहीं हुए हैं। मान लो पांच सिक्के हैं ये वाले, अब ये तीन फिक्स नहीं हुए हैं, अब ये, ये तीन पर हेड आ चुका है, अब इन पे अथवा लगा है, मतलब इस पे भी टेल आ सकता है, किसी पर भी टेल आ सकता है और किसी पर भी हेड आ सकता है। अथवा का मतलब होता है किसी पर भी हो सकता है। जैसे मैंने कहा था आपको प्रयागराज जाना हो अथवा रीवा जाना हो तो आप कहीं भी जा सकते हो, स्वतंत्र हैं आप। क्या हैं आप? आप स्वतंत्र हैं और स्वतंत्र घटनाएं हैं, ठीक है। ये सब आपको बताएंगे अगले वीडियोस में, बहुत मज़ेदार वीडियोज होने वाले हैं, अगली क्लासेस ज़बरदस्त होने वाली हैं। बस आप लोग इसको जल्दी से शेयर करते रहो, जिससे हमारा मन जो है और मनोबल बढ़े और आपको हम अच्छे अच्छे कंटेंट प्रोवाइड करा सकें। तो फाइव सी थ्री है ना। अब देखो प्लस हो जाएगा दो पे टेल, टेल क्या हो जाएगा, फिर पाँच ही होगा, अभी फिक्स नहीं हुआ, कोई भी फिर से हो सकता है, फाइव सी टू। बस इसको हल करना है। एनसीआर वाला हम पढ़ा चुके हैं तो आपको पता है डिफरेंस कितना है, दो है, तो क्या लिखेंगे फाइव इंटू फोर अपान जो डिफरेंस होता है, जो कम होता है उसी को, इसका वीडियो देखना, कॉम्बिनेशन का वीडियो देखना, बहुत अच्छा समझाए हैं।
अब देखो फाइव सी टू है, ये भी दो बार है, फाइव इंटू फोर अपान कितना लिखो, टू इंटू वन, तो दो दूनी चार, ये पाँच दूनी दस हो गया, और दो दूनी चार, पाँच दूनी कितना हो गया दस, तो कितना हो गया दस दस बीस, बीस बटा कितना हो गया पच्चीस, तो पाँच चौकू बीस, ये कितना बैठेगा, दो की पावर पाँच कितना होता है सोलह होता है, दो की पावर पाँच कितना होता है सोलह, तो यहाँ नीचे कितना हो जाएगा सोलह, है ना, ऊपर दस दस कितना हो जाएगा बीस, सॉरी दो की पावर पाँच कितना होता है बत्तीस, मेरा दिमाग जो है बौरा चुका है। देखो इधर पी, पी क्या होता है बताओ, एन ई बटा एन एस, कैलकुलेशन जो है देखो फिर सम, समझाया मैंने बिल्कुल सही है, मात्र लिखने में दिक्कत हो गई। देखो पाँच सिक्के, पाँच सिक्के मतलब एन एस दो की पावर पाँच कितना होता है बत्तीस होता है, कितना होता है ये नीचे बत्तीस हो गया। अब देखो अथवा लगा है, ये क्या है अथवा है, तीन हेड हैं तो पाँच में से तीन हेड मतलब फाइव सी थ्री प्लस, अभी फिक्स नहीं हुई है, मैंने कहा था पाँच अगर हैं इसमें से कोई सिक्का ले सकते हैं, ये सिक्के सब बराबर हैं, अब पाँच सी टू ये हो जाएगा। तो इसको हल करोगे फाइव सी थ्री कितना होगा पाँच इंटू चार बटा दो गुणे एक, और ये हो जाएगा पाँच गुणे चार बटा दो गुणे एक, सेम रहेगा। डिफ, यहाँ डिफरेंस बराबर है, इसके दोनों का मान बराबर आएगा, यहाँ डिफरेंस बराबर है, यहाँ पे आर बराबर है। अगर डिफरेंस और आर में जो भी होता है उसको जो भी जो कम होता है उसी को लेके चलते हैं, ठीक है। मैंने आपको कॉम्बिनेशन में पूरा बताया है। तो दो दूनी चार, दस दस कितना हो गया बीस, तो चार पंचे बीस और चार बटी बत्तीस, पाँच बटा आठ, फाइव बाई एट हो जाएगा। When five coins are tossed together find the probability of getting three heads और टू टेल्स, ऐसी बात कर रहा है। तो थ्री हेड्स की बात कर रहा है अथवा टू टेल्स की बात कर रहा है बेटा। तो तीन हेड की अगर बात करेगा तो पाँच में से तीन अथवा होगा तो फिक्स नहीं होंगे, मेरी बात ध्यान रखना, और तथा होगा तो फिक्स हो जाएंगे, मैंने कहा था। या चार में से तीन फिक्स <coughs> फिक्स हो गए हैं तो अब एक सिक्का लेंगे। बस यहीं से लोग कंफ्यूज रहते हैं, मैंने आपको बहुत बारीकी से आपको समझा दिया है। अथवा हो तथा होगा तो ये फिक्स हो जाएगा, फिर नहीं लेंगे उसको, और अथवा में उसको हम दोबारा भी ले सकते हैं, ठीक। तो ये आंसर हो गया, सबको समझ में आ रहा होगा। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं। देखो क्या करा है, जब सौ सिक्के उछाले जाते हैं तो सभी के हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। अच्छा, सभी के हेड की बात किया है बेटा, सभी के हेड की, तो ये बताओ नीचे क्या होगा, दो की पावर सौ हो जाएगा। ये तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो ऐसे आंसर लगा दो, है ना। और सभी के हेड मतलब कितना, हंड्रेड सी हंड्रेड, ये तो इसका मान क्या होता है एन सी आर। याद करो एन सी आर में जब, जब एन सी आर में एन बराबर आर, एन बराबर आर, तो इसका मान क्या होता है वन, वन होता है इसका मान। क्यों होता है, देखो फैक्टोरियल सौ क्या लिखोगे, फैक्टोरियल सौ अपान फैक्टोरियल सौ इंटू फैक्टोरियल जीरो, ये कैंसिल, इसका मान वन होता है, तो वन अपान वन कितना हो गया, वन हो गया। आया समझ में? किसी को दिक्कत तो नहीं हो रही होगी, कंफर्म है, है ना। चलो बताओ फटाफट अगला सवाल देखो, क्वेश्चन नंबर चार।
क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि जब दो सिक्के, आप सभी को समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है, और आप सभी लोग इसको यार शेयर कर दिया करो फटाफट जितना हो सके, है ना, क्योंकि मैं देखता हूँ ना कि मेरे बच्चे जो है पढ़ लेते हैं लेकिन शेयर नहीं करते हैं, तो मैं आप सबसे बहुत शिकायत है मुझे, तो आप लोग शेयर ज़रूर कर दिया करो, है ना। चलो देखो अगला क्वेश्चन देखो, जब दो सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं तो कम से कम, अभी वही बात आ गई, कम से कम एक हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। अभी वही बात आई नहीं आई, दो सिक्के, ये तो आप बना के भी कर सकते हो। कितनी कंडीशन होंगी, चार। दो सिक्कों पे कितनी कंडीशन होंगी, दो की पावर दो, कितनी कंडीशन होंगी, चार। ये टोटल कंडीशंस आती हैं, ठीक है। अब देखो तो इस पे भी हेड, इस पे भी हेड हो सकता है, यहाँ हेड, यहाँ टेल हो सकता है, यहाँ टेल, यहाँ टेल हो सकता है, यहाँ टेल, यहाँ हेड हो सकता है। तो कम से कम, अब देखो ध्यान से, कम से कम का मतलब होता है, जैसे तुमसे कहें कि आपका पेपर है, ऐसा समझना, आपका पेपर है और सौ नंबर का पेपर है, सौ नंबर का पेपर है, और पापा कहते हैं आपसे जब पेपर देने जाते हो कम से कम पचास नंबर ले आना नहीं तो डंडा चलेगा, बोलते हैं ऐसे, कम से कम पचास नंबर ले आना नहीं तो डंडा चलेगा। तो क्या करते हो, पचास से कम तो ना लाते हो, क्या करते हो, या तो पचास, या तो इक्यावन, या तो बावन, या तो तिरपन। और आपके पास, आप स्वतंत्र हैं, आप स्वतंत्र हैं पचास से ऊपर तक नंबर लाने में, पचास से लेके सौ तक। लेकिन पापा ने जो बोला है कि पचास, कम से कम पचास नंबर लाने हैं, तो आप स्वतंत्र नहीं हैं पचास से कम लाने में, ये ध्यान रखना बस। अगर आप स्वतंत्र हो गए पचास से कम लाने में तो पापा का डंडा भी रखा है। बात आई समझ में? तो कम से कम का मतलब होता है जो आपको एक रेंज दे दी जाती है, आपको उसके नीचे नहीं जाना है, आपको उसके ऊपर कहीं भी जा सकते हो। अभी तो कितना अच्छा एग्जाम्पल है कि पेपर सौ नंबर का है और पापा कहे आपसे चलते समय कि पचास नंबर से कम मत लाना, तो पचास नंबर से कम अगर नहीं लाना है मतलब आपको पचास नंबर से कम नहीं लाना है, मतलब उनचास नहीं हो सकते, एक से लेकर उनचास आपको नहीं लेना है, पचास से सौ तक कुछ भी हो सकता है। तो वैसे ही कम से कम एक हेड, तो एक हेड भी हो सकता है, एक हेड भी हो सकता है, दोनों भी हेड हो सकते हैं, मतलब एक से कम नहीं हो सकता, मतलब जीरो नहीं हो सकता है। तो जीरो वाली कंडीशन कौन है, यही एक है। तो कुल कितनी कंडीशन हुई, तो चार कंडीशंस हुई ऐसे और तीन कंडीशंस बन सकती हैं। तो कितना लोगे, थ्री बाई फोर, कितना, थ्री बाई फोर। अब इसका अगर दूसरा तरीका जल्दी करना है, क्योंकि ये तो दो सिक्के थे, कभी ज़्यादा सिक्के हो सकते हैं, तो कम से कम जब बेटा बोलता है कम से कम एक हेड, एक हेड की बात बोला है, तो दिमाग लगाओ कि कम एक हेड ना हो, कम से कम एक हेड बोला है तो हेड ना हो, मतलब हेड जो है, हेड ना होने की प्रोबेबिलिटी ना हो तो हेड ना हो तो सिर्फ एक कंडीशन है, एक बटा चार, सिर्फ टेल हो दोनों में, सिर्फ एक कंडीशन बनेगी, दोनों में क्या हो, सिर्फ टेल हो, तो ये टेल की प्रोबेबिलिटी हो गई। हमें चाहिए कम से कम, तो एक से जैसे घटा दोगे वो एटलीस्ट हो जाता है। क्या हो जाता है, एटलीस्ट हो जाता है, कम से कम हो जाता है अगर जैसे ही एक से घटा देते हैं। यही हम पढ़ाएंगे तो मैं जब हम कार्ड कार्ड की बात करेंगे, ऐसे हुकुम है ना, बेगम गुलाम बादशाह नहीं होते हैं, डायमंड हार्ट्स नहीं होते हैं, स्पेड, ये सब जो कार्ड्स की बात करेंगे या गेंदों की बात करेंगे, कोई थैले में लाल हैं, हरी हैं, पीली हैं, तो कम से कम चार लाल गेंद होने की प्रॉपर्टी, ऐसे क्वेश्चन होगा तो वन माइनस करेंगे, ध्यान रखना। तो थ्री बाई फोर तो होता ही है, सबको आया होगा समझ में, कोई दिक्कत किसी को, किसी को कोई दिक्कत अभी तक नहीं रही होगी, है ना। तो चलो हम लोग बात करते हैं इसके अगले क्वेश्चंस के बारे में। देखो फटाफट, ये है इसका अगला क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्या कह रहा है, एक सिक्का चार बार उछाला जाता है। अब देखो एक साथ नहीं, बहुत ध्यान समझना, अगर एक साथ होता है, एक साथ का मतलब होता है एट रेंडम, बस इसको ध्यान रखना, इसका मतलब होता है at random, at random. At random की मतलब जो इसकी ये कंडीशन अलग होती है, और एक सिक्का चार बार उछाला जाता है मतलब अलग अलग कह रहा है, अलग अलग, अलग अलग जब होता है तो वो मल्टीप्लाई भी चलता है, क्रमागत हुआ ना, ये ये क्या हुआ, क्रमागत। और आपको मैंने बताया हूँ, क्वांट में पढ़ाया हूँ, क्रमागत चाहे परसेंटेज हो चाहे एस आई सी आई हो, जहाँ क्रम होता है वहाँ गुणा होता है, जहाँ क्रम वहाँ गुणा। अब देखो अगर एक सिक्का उछाल, हर बार एक ही सिक्का उछाला जा रहा है तो पहली बार में कितनी कंडीशन होंगी, दो होंगी, और पहला एक बार में हेड लाना है, इसका मतलब हेड है, टेल है, फिर हेड है, फिर टेल, इसका मतलब ये हुआ हेड टेल हेड हेड। हाँ, तो हेड आने की प्रोबेबिलिटी कितना, एक है तो होगी, अगली बार में भी एक ही होगी, फिर अगली टेल भी आने की प्रोबेबिलिटी एक ही होती है। जब सिक्का एक उछाला जाएगा तो नीचे दो कंडीशन, और टेल आने की भी एक ही संभावना होती है और हेड आने की भी एक ही संभावना होती है। मान लो उछाला, या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, तो दोनों की वन ही संभावना है, वन बाई टू। अगले में भी वन बाई टू हो जाएगा। और सभी सभी क्या हैं, सभी घटनाएं स्वतंत्र हैं, सभी घटनाएं क्या हैं, फ्री हैं। और जब स्वतंत्र स्वतंत्र घटनाएं होती हैं तो वहाँ मल्टीप्लाई होता है, या क्रम क्रमागत होती हैं तो भी, क्योंकि पहला सिक्का उछाल के क्या करेगा, दूसरी बार उछालेगा, फिर तीसरी बार उछालेगा, तो क्या है यहाँ पर, तो यहाँ पर क्रम है, और जहाँ पर क्रम होता है वहाँ पर गुणा होता है, तो हो जाएगा एक बटा सोलह, ये आंसर हो जाएगा एक बटा सोलह। सभी को समझ में आ रहा है? अगर आ रहा है तो जल्दी से कमेंट करके बताओ, मुझे फीडबैक दो कि सर ये क्लास आपको मज़ेदार लगी। जैसी ही आपको क्लास लगी आप एक कमेंट कर दो, क्योंकि मैं कमेंट आपके ज़रूर पढ़ता हूँ और आपका कमेंट पढ़ूंगा ज़रूर, देखूंगा आप लोगों ने क्या समझा है, कैसे समझा है, तो मुझे बताना ज़रूर कि आपको कितना समझ में आया। अगर नहीं समझ में आया तो भी कमेंट करना कि सर मुझे बिल्कुल नहीं आया समझ में, और अच्छा पढ़ा दीजिए, तो आपको अगली बार हम और अच्छा पढ़ाएंगे।
है ना। कमेंट कर दिया करो अपनी अगर कोई भी प्रॉब्लम हुआ करे। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, कह रहा है कि तीन सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं तो कम से कम दो हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। अब देखो तीन सिक्के उछाले जा रहे हैं और कम से कम कितने हेड चाहिए, कम से कम दो हेड चाहिए। कितना बढ़िया सवाल है। अब तीन सिक्के हैं तो कंडीशन कितनी हुई, दो की पावर तीन कितनी हो गई, आठ हो गई, है ना। अब देखो अगर तीन कंडीशन सिक्के उछाले गए हैं तो इस पर हो सकता है हेड हो जाए, इस पर हेड हो जाए, इस पर टेल हो जाए। अब हो सकता है इस पर हेड हो जाए, इस पर टेल हो जाए, इस पर हेड हो जाए, हो सकता है इस पर टेल हो जाए, इस पर हेड हो जाए, इस पर हेड हो जाए। ये दो कंडीशन हो गई। तो तीनों पे भी तो हेड हो सकता है, तीनों पर भी हेड हो सकता है। तो कुल कंडीशन कितनी हो गई, कुल कंडीशंस चार हो गई। ऐसी कौन सी, कम से कम दो हेड आने की, कम से कम दो, एक हेड नहीं हो सकता है। देखो कम से कम बोल दिया उसने दो हेड, मतलब दो हेड एटलीस्ट होना चाहिए, दो हेड मतलब एक हेड से काम नहीं चलेगा। जैसे नंबर है, पापा बोले दो नंबर लाना है, अब एक नंबर नहीं ला सकते, एक नंबर लाने का मतलब डंडा चलना। दो के ऊपर कोई भी ला सकते हो आठ में, है ना। तीन सिक्के हैं, तीनों हेड आ सकते हैं, लेकिन दो हेड से नीचे नहीं आ सकते। कम से कम का मतलब होता है उसके नीचे नहीं आ सकते, एटमोस्ट का मतलब होता है उसके ऊपर नहीं जा सकते। ऐसे बोलता नहीं पापा तुमको सौ रुपये दें, एग्जाम्पल देखो, पापा आपको सौ रुपया दें, वो आपसे कहें बेटा अस्सी रुपया से ऊपर ना खर्च करना, अस्सी रुपया से ऊपर ना खर्च करना, नहीं तो फिर डंडा चलेगा। तो आप क्या करोगे, अस्सी के नीचे कुछ भी कर सकते हो, मतलब जीरो से ले एक से लेकर के आप अस्सी रुपये एक को ना खर्च करो, ये भी आपकी आपके दिमाग पर डिपेंड करता है। मतलब अस्सी रुपया के ऊपर ना खर्च करना, तो आप क्या करते हो, जीरो से लेकर के ना खर्च करने से लेके अस्सी रुपया तक आप खर्च कर सकते हो, अस्सी रुपया के ऊपर खर्च नहीं कर सकते हो। ये कंडीशन कहलाती है एटमोस्ट। क्या कहलाती है, एटमोस्ट कहलाती है ये कंडीशन, अस्सी रुपया से ऊपर। तो एटमोस्ट का मतलब होता है उसके ऊपर आप नहीं कर सकते, एटलीस्ट का मतलब होता है उससे नीचे आप नहीं कर सकते, दो के अलावा तीसरा होता नहीं है। नन का मतलब नहीं कर सकते, एटलीस्ट, एटमोस्ट और नन। नन का मतलब होता है आप वो चीज़ कर ही नहीं सकते जो आपसे कहा जाए, बिल्कुल सीधे सीधे बोल दिया जाए आप ये काम नहीं कर सकते, मतलब नन। क्लियर है? तो चार बटा आठ कितना हुआ, एक बटा दो कंडीशन हो गया, आप समझ गए होगे। तो दो हेड की बात कर रहा तो पहले ले आओ दो हेड आने की प्रोबेबिलिटी, सिक्के कितने हैं तीन, तो थ्री सी टू हो जाएगा, थ्री सी टू हो जाएगा। तो थ्री सी टू हो जाएगा तो कितना बैठेगा ये तुम्हारा, तीन गुणे तीन बटा कितना, तीन सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं तो कम से कम दो हेड, तो दो हेड आने, कम से कम दो हेड की बोला है, तो जो डायग्राम बनाए हो कम से कम दो हेड लाना है, तो दो हेड ही हो सकते हैं और तीन हेड भी हो सकते हैं। तो दो हेड कितना हो जाएगा, कितने सिक्के हैं तीन, तो थ्री सी टू हो गया, और साथ में क्या हो सकता है, एक तीनों हेड हो सकते हैं, तो एक कंडीशन और बन जाएगी थ्री सी थ्री, बस समझ गए। तो ये कितना बनेगा तुम्हारा तीन और प्लस यहाँ प्लस हो जाएगा तीन, तीन प्लस एक कितना हो जाएगा चार, तो चार बटा कितना आठ, एक बटा दो, कम से कम दो हेड एटलीस्ट, बस समझ, कोई फिक्स नहीं है, कोई भी हो सकता है। तो यहाँ देखो दो हेड यहाँ है, टेल हो जाएगा, तो कुल और कंडीशन बन सकती हैं, आठ कंडीशन कुल बनती हैं, चार ये बन गई हैं। अब क्या हो सकता है, एक टेल हो जाए, एक टेल हो जाए और कम से कम दो हेड, एक टेल दो हेड हो गया है ना, तीनों हेड हो सकते हैं। अब दो टेल हो, जैसे दो टेल तुमने किया, जैसे चार कंडीशन और बनेंगी ऐसी, जैसे ही दो टेल किया और तीनों टेल हो सकते हैं, तीनों टेल, चार कंडीशन कौन बनेगी, तीनों टेल वाली बनेंगी और कोई दो टेल बनेंगी, तो चार ये तो लेंगे नहीं, तो कौन से लेंगे चार, मतलब फिफ्टी परसेंट पॉसिबिलिटी है, कितनी है fifty percent, one by two, चार में होगा चार में नहीं होगा, मतलब फिफ्टी परसेंट पॉसिबिलिटी है इस क्वेश्चन का, कम से कम दो हेड आने की प्रोबेबिलिटी में फिफ्टी परसेंट चांस है, मतलब वन बाई टू है। आई बात समझ में नहीं आई, आ गई होगी है ना, कम से कम दो हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो तीन एक चार बटा आठ सामने आपके बना दिया मैंने, आपको समझ में आ गया होगा। मैं दोबारा फिर आपको बता दूं, देखो तीन सिक्के एक साथ उछाले, नीचे कितना हो जाएगा आठ, क्लियर। तो कम से कम दो हेड आने की प्रोबेबिलिटी, तो कम से कम मतलब दो ही भी हेड हो सकते हैं, दो हेड के क्या हो गए, तीन सिक्के हैं, थ्री सी टू हो गया, और जब तीन सी टू हो गया तो कितने बचे, अब एक कंडीशन और बची है, तो कितना तुम्हारा हो जाएगा तीन या एक चार, एक कंडीशन और बनी तुम्हारी, बस तीनों में, या तीनों कह सकते हो, थ्री सी थ्री कह सकते हो, तीनों में हेड, तीनों में हेड, तीनों में हेड हो सकता है और ये दो में हेड, और जब कम से कम बोलता है तो दो भी हो सकता है और तीन भी हो सकता है, ये दो भी हो सकता है और तीन भी हो सकता है। तो कितना हो गया, ये थ्री हो गया, क्योंकि factorial three upon factorial two into कितना वन, तो तीन बाहर लाओगे तो थ्री हुआ ना, तो प्लस वन बाई कितना एट, तो चार बटा आठ कितना हो गया one by four, sorry one by two. आई बात समझ में? देखो फटाफट अगला क्वेश्चन, इसको पढ़ो जा क्या कह रहा है। तीन सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं, तीन सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं तो दो पर टेल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? सीधा सिंपल सवाल है। दो पर टेल, तो नीचे कितना हो गया आठ, सिक्के हैं थ्री, थ्री सी टू बराबर कितना हुआ तीन बटा आठ। बहुत आसान सवाल, दोबारा समझा दें, आप कहोगे नहीं सर क्योंकि आपको समझ में आ चुका है। तीन सिक्के मतलब दो की पावर तीन, कितना होगा नीचे आठ, और दो टेल लाना है तो तीन में से दो, थ्री, अभी बताया था अभी जब डिफरेंस वन होता है तो एन आंसर होता है, शुरू में बताया था जब एन माइनस आर बराबर वन तो आंसर एन, एन सी आर का मान क्या होता है एन होता है, तीन है तो तीन हो जाएगा। तो ये क्या होता है प्रोबेबिलिटी होती है।
ये क्या होता है, एनी होता है। ये क्या होता है, एन एस होता है। मैं बार बार आपको बताता रहूँगा जब तक आपको नहीं आएगा। अब आता है डाइस, अब आता है डाइस। जब हम डाइस की बात करते हैं, देखो ध्यान समझना, जब भी हम डाइस की बात करते हैं, जैसे पासे की बात करते हैं, आपको पता है पासा बिल्कुल डाइस क्यूब की तरह होता है, ये तो आपको पता होगा कैसा होता है, क्यूब की तरह होता है। इन पे नंबर्स लिखे होते हैं। आपने लूडो बहुत खेला होगा, जब लूडो खेला होगा, अब जितने बच्चे पढ़ रहे हैं इसमें कोई ऐसा हो सकता है कोई बिरला बच्चा हो जो लूडो ना खेला हो, अदरवाइज सभी ने लूडो खेला है और लूडो खेला है, दो तीन बैठ के खेले हैं। तो मान लो तुमने दो बच्चे एक साथ जो है फेंके, मान लो एक ये है तुम्हारा, एक ये ये है। अब अलग अलग इसका कलर चेंज कर देते हैं, दो बच्चों का अलग अलग कलर का बताते हैं। एक है रेड वाला, ये रेड डाइस है, और दूसरे का जो है मान लो बैंगनी कलर का है, बढ़िया खतरनाक ऐसा एक जो है बढ़िया आपके पास पासा है। और शकुनी का पासा मत लेना क्योंकि शकुनी का पासा खतरनाक था, ठीक है, ये है। अब क्या कंडीशंस हो सकती है, देखो यहाँ पर इसमें कितनी का नंबर्स होते हैं, किसी पर एक होता है, किसी पर दो होता है, किसी पर तीन, किसी पर चार, किसी पे पाँच, किसी पे छः, क्योंकि छः फेस होते हैं। जो फलक होते हैं, फलक मतलब फेस, वो कितने होते हैं, सिक्स होते हैं। तो मान लो यहाँ पर वन है तो हो सकता है इसने फेंका तो यहाँ पे दो आए, होता नहीं सांप उसको खेलते हैं सांप की सीढ़ी, तो सांप की सीढ़ी आपने खेला होगा या लूडो खेला होगा, तो आपको खाता खोलने के लिए या तो एक लाना होता है या तो छः लाना होता है। तो आप हो सकता है किसी बच्चे का एक ही नहीं आ रहा है, तो हो सकता है एक कितनी कितनी बार फेंकेगा तो एक आने की संभावना है। तुम ही बताओ, सांप की सीढ़ी मान लो खेल रहे हो, सांप की सीढ़ी, और सबने खेला होगा, सांप की सीढ़ी आपने खेलना है, ठीक है। अब क्या हुआ, आपको खाता खोलना है, तो देखा होगा शुरू में किसी की नहीं खुलता है, परेशान, बहुत ही किस्मती बच्चा होता है जो पहली बार में ही मारा और एक आ गया या छः आ गया, ऐसा छः या एक से मतलब सपोज that एक या छः से खाता खुलता है आपको आगे बढ़ने के लिए सांप की सीढ़ी में। तो हो सकता है तुमने, तुम्हारी किस्मत बहुत बुरी बुरी चल रही हो, तुमने पहले फेंका पाँच आया, दोबारा फेंका चार आया, दोबारा फेंका तीन आया, फिर फेंका दो आया, फिर फेंका छः आया, आपको लाना एक है, मान लो फिक्स कर दिया जाए एक से ही खाता खुलेगा। अब छठी बार आपने फेंका तो एक आया, तो कितना हो गया, एक आने की संभावना कब हुई, मतलब संभावना मतलब इसके बाद अब एक तो आ ही जाएगा पांच कंडीशन के बाद, मतलब छठवीं कंडीशन मतलब मैक्सिमम कंडीशंस होती है, उसको प्रोबेबिलिटी बोलते हैं, संभावना बोलते हैं कि यहाँ तक तो भैया हो ही जाएगा। हमारा तुम तैयारी कर रहे हो, तुम्हारी एक पॉसिबिलिटी है कि भैया पाँच साल में सिलेक्शन तो हो ही जाएगा, लेकिन अगर आप मेहनत करोगे तो पहले साल ही हो जाएगा। लेकिन बहुत लोग संभावना करते हैं दस साल में तो हो ही जाएगा, बीस साल के हैं तीस साल तक तो हो ही जाएगा, तो उनकी एक रेंज हो जाती है, वही पॉसिबिलिटी होती है। तो पहली बार में पाँच आया मान लो, अब ये तुम्हारे आउटकम्स तुम्हारे हाथ में नहीं है, जब तुम पासा फेंकते हो, ये तुम्हारे हाथ में नहीं है कि एक ही ले आए पहली बार में। जब आप फेंकते हो तो पाँच भी आ सकता है, हो सकता है पहली बार में ही एक आ जाए, लेकिन कंडीशंस क्या होती हैं, हो सकता है पाँच आए, हो सकता है चार आए, हो सकता है तीन आए, हो सकता है दो आए, हो सकता है छः आए, अब हो सकता है तुम्हारा, लेकिन अब आखिरी में अगर ये सब आ चुके हैं, अब भैया इसी की बारी है, अब आएगा वन ही, अब आएगा वन ही। तो समझ गए ना आउटकम्स क्या होता है। तो सिक्स में से कितना, एक। तो ऐसे ये कंडी-, ये तुम्हारा पासा होता है। अब समझो इसका मतलब एक पासे में कितनी कंडीशंस होती हैं, छः होती हैं। अगर हम पासा की बात करें, डाइस की बात करें, किसकी बात करें, डाइस की बात करें, तो डाइस में बेटा जो एन एस होता है वो ध्यान समझना, एन एस होता है वो सिक्स की पावर एन होता है। अगर एक पासा है, एक पासा है तो यहाँ छः हो जाएगा, दो पासे हैं तो छः की पावर दो छत्तीस हो जाएगा। ये सब एन एस होता है, ये सब क्या होता है, एन एस, टोटल कंडीशंस होती हैं। तीन पासे हैं तो छः की पावर तीन दो सौ सोलह हो जाएगा, ये छः की पावर तीन कितना हो जाएगा, दो सौ सोलह। ये कंडीशंस होती हैं पासे की। अच्छा और देखो एक चीज़ और सीख लो, जब सम की बात करता है, जैसे दो, दो पासे फेंक रहा है, एक पासे पे अगर मान लो कहता है सम जो है आठ आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, सम आठ जैसे सवाल था, तो सम आठ आने पे हो सकता है इधर एक आ जाए, उधर सात आ जाए, इधर दो आ जाए, उधर छः आ जाए, इधर तीन आ जाए, उधर पाँच आ जाए, इधर जो है चार आ जाए, उधर चार आ जाए। तो कितनी कंडीशंस हुई, चार कंडीशंस हुई। कितनी हुई? अब मान लो जीरो नहीं हो सकता है क्योंकि पासे पे जीरो नहीं होता है, तो इसकी एक ट्रिक तुम्हें हम बताते हैं, इसकी एक बहुत अच्छी ट्रिक बताते हैं, देखो ध्यान समझना। ट्रिक इसकी ये होती है, जैसे मान लो आपको दो पासे फेंकता है तो सम तो दो ही आएगा सदैव, सम आने की संभावना, सम है ना, सम पर है योगफल, योग की संभावना जो प्रोबेबिलिटी होती है वो कैसे निकालते हैं वो ध्यान समझना। या तो सम दो आएगा, या तो सम तीन आएगा, या तो सम चार आएगा, या तो सम पाँच आएगा, या तो सम छः आएगा, या तो यहाँ लिखो सात आएगा, या तो यहाँ आठ आएगा, या तो यहाँ नौ आएगा, यहाँ दस आएगा, यहाँ ग्यारह आएगा, या तो बारह आएगा। ये कंडीशंस हो गई, ये सम की हो गई। तो डाइस एन एस क्या होगा, ये सॉरी एन ई क्या होगा, एन ई होगा यहाँ के लिए एक होता है, यहाँ के लिए दो होता है, यहाँ के लिए तीन होता है, यहाँ के लिए चार होता है, यहाँ के लिए पाँच होता है, यहाँ के लिए छः। अब मान लो आठ के लिए हमने बोला था, तो आठ के लिए एक हो गया और सात हो गया। हे भगवान, सात कैसे आ जाएगा डाइस पे, मेरे दिमाग में कैसे आ गया था वो। एक होगा तो कितना होगा, एक हो ही नहीं सकता, एक हो ही नहीं सकता, कितना होगा, दो होगा तो यहाँ कितना होगा, छः होगा, ठीक है। तीन होगा तो यहाँ कितना होगा, पाँच होगा, सात कैसे हो जाएगा, तुम ही सोचो। यहाँ पे मैंने कहाँ लिख दिया था, नहीं लिखा था, हटा दिया, सही किया। दो है छः, तीन है पाँच, अब चार है तो यहाँ कितना आ जाएगा, चार हो जाएगा, इस पे चार। अब मान लो इस पे पाँच आ गया तो उस पर तीन आ गया, तो कुल कंडीशन आठ के लिए क्या कंडीशंस होती हैं, पाँच होती हैं। पहली इस पे सम लाना है, सम आठ आने की, तो पहले पे दो आया, इस पे कितना आया, छः आया। अब इस पर एक आया, उस पर सात नहीं आ सकता क्योंकि सम आठ लाना है। ये दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो इसको क्या होता है एक दो। अब सम दो लाने की एक ही प्रॉपर्टी है, इस पर एक, इस पर एक। बारह के लिए एक ही प्रॉपर्टी है, एक ही कंडीशन होगी। यहाँ ग्यारह के लिए दो कंडीशन है, पाँच और छः, ग्यारह हो गया, छः और पाँच हो गया, इस पर छः उस पर पाँच, बात समझ गए। वैसे ही ये कॉमन हो गया, तो दो दो चार एक, यहाँ छः और दो भी तो हो सकता है, पाँच और तीन भी तो हो सकता है, तो यहाँ एक दो तीन चार और ये कंडीशन पाँच। अब चार चार में थोड़ा रिवर्स कर देंगे, वो सेम हो गया, तो दो दो चार एक कितनी हो गई, पाँच, इसलिए पाँच होता है। तो आप याद कर लो इसे, मैं दोबारा फिर लिखे दे रहा हूँ कैसे। देखो अगर सम दो चाहिए, सम तीन चाहिए, सम चार चाहिए, सम पाँच चाहिए, सम छः, और यहाँ लिखा करो सात नीचे। अब यहाँ लिखो आठ, यहाँ लिखो इसके नौ, यहाँ लिखो दस, यहाँ लिखो ग्यारह, यहाँ लिखो बारह। अब इसके लिए एन ई जो मैं निकालना है, तो जब एन ई आप निकालोगे, यहाँ एक, यहाँ के लिए दो, यहाँ के लिए तीन, यहाँ के लिए चार, यहाँ के लिए पाँच, यहाँ के लिए छः कंडीशंस होती हैं। ठीक है, अब आते हैं सवाल पर। सम कितना चाहिए, आठ, तो आठ के लिए कितनी होती हैं, पाँच, पाँच बटा छत्तीस, क्योंकि प्रोबेबिलिटी तुम्हें चाहिए ना इसकी, तो प्रोबेबिलिटी चाहिए तो एन एस कितना होगा, एन एस होगा नीचे छः की पावर दो, कितने पासे हैं, दो पासे हैं, तो एन बराबर कितना है, टू है। और पासे के लिए नीचे कितना होता है, एन एस, पासे के लिए एन एस कितना होता है, छः की पावर एन, ये तो फिक्स हो गया। और योग हमें आठ चाहिए, तो योग आठ के लिए कितनी कंडीशंस होती हैं, पाँच। मैंने अभी आपको ये बताई हैं, कहाँ गया ये पाँच, कहाँ बताए थे, अभी देखो ये बताए थे। सम अगर क्या चाहिए, पाँच, ये सम अगर पाँच, पाँच, पाँच सम जो है आठ के लिए भी पाँच कंडीशंस होती हैं, छः के लिए भी आठ पाँच कंडीशंस होती हैं। अगर सम छः पूछे, बाकी अथवा बीच हम दे दे तो प्लस हो जाएगा, एंड they दे तो गुणा हो जाएगा, इसको ध्यान रखना बस। ठीक है, तो कितना उत्तर आया तुम्हारा, पाँच बटा छत्तीस। किसी को समझ में ना आया हो तो कमेंट करके बता देगा भैया, उसको दोबारा समझा देंगे, परेशान बिल्कुल ना होना। आपके लिए मैं बहुत अच्छा वीडियो लाया हूँ, क्लास लाया हूँ, आप शेयर ज़रूर कर देना, और मैं दूसरा क्लास इससे ज़बरदस्त लाऊंगा अगर आप शेयर करोगे, बहुत ज़बरदस्त पढ़ाने वाला हूँ आपको ये। अब देखो प्रोबेबिलिटी कभी आपको दिक्कत नहीं करेगी, अभी तो शुरुआत है। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है यदि एक पासा दो बार फेंका जाता है तो एक भी बार एक ना आने की संभावना क्या होगी। एक भी बार एक ना आने की संभावना, मतलब एक पासा दो बार फेंका जाता है। अब देखो एक पासा दो बार फेंका जाता है, अब ये एट, फिर देखो समझो ये जो है यही सवाल लोग फंसा फंसा फंस जाते हैं, ये एट रैंडम नहीं है, एट रैंडम नहीं है, अलग अलग है। क्या है? अलग अलग है, अलग अलग है और क्रमागत है। कैसा है? क्रमागत है, क्रम से आगत है, मतलब कॉम्बिनेशन है। क्या है? कॉम्बिनेशन, क्रम से आगत, क्रम से आ रहा है। और जहाँ क्रमागत होता है वहाँ गुणा होता है। मैंने आपको बताया हूँ प्रोबेबिलिटी का ये क्वेश्चंस लोग नहीं लगा पाते हैं। क्यों? क्योंकि लोग यहाँ नहीं समझ पाते हैं कि ये एट रैंडम है कि अलग अलग है। एट रैंडम में जो होता है N E upon N S चलता है, एट रैंडम में N E upon N S चलता है। और जब अलग अलग होता है तो बर्नौली प्रमेय चलती है। कौन सी? बर्नौली प्रमेय। ये आप पढ़े होगे कहाँ? फिजिक्स में, लेकिन ये मैथ में भी हैं। प्रोबेबिलिटी भी बड़ा काम किए हैं बर्नौली, है ना। इनका नाम सुन लो, बर्नौली प्रमेय। तो ये अलग प्रमेय आपको नहीं बताऊंगा, नहीं डर जाओगे आप। प्रमेय लिख दूंगा तो आप जो है एकदम से सोचोगे हाय भगवान ऐसी मैथ होती है। तो प्रमेय नहीं लिखूंगा मैं, आपको प्रॉपर मैं ऐसे समझा दूंगा कि आप जान जाओगे। तो लेकिन ये समझ लो कि एक पासा दो बार फेंका जाता है, एक पासा दो बार फेंका जाता है, मतलब दो पासे एक साथ नहीं फेंक रहा है, दो पासे एक साथ नहीं फेंक रहा है, एक पासा दो बार फेंका जाता है तो एक भी बार एक ना आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। ठीक, तो क्या है तुम्हारा बताओ, क्रम है नहीं है, हाँ या ना? क्रम मतलब ऑर्डर है, मेरी बात बोलो हाँ या ना। ये सवाल बेटा बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे लहजे से आपको हम समझा देंगे, ज़िंदगी में आपको दिक्कत नहीं होगी। क्रम मतलब ऑर्डर, और जहाँ ऑर्डर वहाँ गुणा होता है। ठीक है, अब देखो एक पासा पहली बार फेंका गया होगा तो एक ना आने की, एक ना आए बाकी आ जाए, तो अभी मैंने बताया था एक ना आए बाकी आ जाए, तो बाकी कितनी कंडीशंस होती हैं मैंने अभी बताया था आपको, हटा दिया शायद मैंने। एक जो है एक आ, आ, ना आने की तो मतलब दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है, चार भी आ सकता है, पाँच भी आ सकता है और छः, कितनी कट पाँच हो गई, तो फाइव बाई कितना हो गया, सिक्स हो गया। अगली बार जब फेंका गया तब वो क्या हो गया, फाइव बाई सिक्स हो गया। कुल कितना हो गया, पच्चीस बटा कितना हो गया, छत्तीस हो गया। उत्तर हो गया, खत्म कहानी। इनके लिए ज़्यादा दिमाग मत लगाना कि एट रैंडम नहीं है, एन ई अपान एन एस फंसे पड़े, इन्हीं में लोग फंस जाते हैं क्योंकि वो प्रोबेबिलिटी जानते हो कैसे लगाते हैं, उनको पता है कि एन ई अपान एन एस ही लगेगा बस हर जगह। ये एट रैंडम होता है। ये कब होता है, जब एट रैंडम की बात करते हैं, एट रैंडम। ठीक है, समझ में आ रहा होगा सभी को। ठीक, क्वेश्चन नंबर दस देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि दो पासे, अब देखो दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं तो दोनों पर समान अंक ना आने की संभावना क्या होगी। दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं, अब दो पासे फेंक रहा है, देखो ये मान लो एक पासा है, बहुत ध्यान समझना, अगर मान लो एक पासा ये है, ये तुम्हारा एक पासा ये है, और दूसरा पासा मान लो कलर चेंज करके बनाता हूँ, दूसरा पासा जो है ये है, पासा, शकुनी ने पासा के दम पर महाभारत करा दी थी, तो आप पासा के दम पर सिलेक्शन ले लो, ये ठीक है। ये दो पासे हैं। अब जो है जैसे मान लो आपसे कहता है दो पासे फेंके जाते हैं तो दोनों पर समान अंक, अगर यहाँ समान अंक ना आने की प्रोबेबिलिटी बोला है, ठीक, दो पासे फेंका है तो समान अंक ना आने का मतलब ये हुआ अगर इस पर एक आ रहा है तो इस पर कितना आ रहा है, दो आ रहा है, इस पर जो है एक के साथ दो, एक के साथ पाँच, तो कुल कितना, एक है तो यहाँ कितना होगा, मान लो दो है, एक इस पर एक कितना होगा, इस पर तीन है, इस पर एक इस पर क्या होगा चार, इस पर एक इस पर कितना पाँच, इस पर एक इस पर कितना छः, तो कितनी कंडीशन बनी, पाँच कंडीशन बनी, कितनी बनी पाँच। ऐसे ही इस पर दो आ गया तो इस पर क्या हो गया, समान ना है एक, तो हर बार क्या हो गया फाइव बाई कितना हो गया सिक्स हो गया, फाइव बाई सिक्स हो गया। मतलब एक समान अंक ना आने की, समान अंक दोनों पर समान अंक आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, एक ही छः होंगी, कितनी होंगी छः। कैसे समझो, समान अंक आने की प्रोबेबिलिटी क्या होंगी, छः होंगी। फिर समझना एक बार, जैसे मैं कहूँ कि ये पासा तुम्हारा है, ये डाइस है, तो समान अंक ना आने की बोला है, समान अंक ना आने की, तो पहले लो समान अंक आने की, तो समान अंक आने की अगर हम बात करते हैं, ये अगर समान अंक आने की बात करते हैं तो यहाँ एक हो सकता है तो यहाँ भी एक, तो ऐसी सिर्फ छः कंडीशंस बनेगी और कुल कितनी हो गई छत्तीस हो जाएंगी, तो एक बटा छः हो जाएंगी समान अंक होने की। हमें चाहिए ना होने की, तो वन माइनस एक बटा छः कितना हो जाएगा फाइव बाई सिक्स, कितना हो जाएगा फाइव बाई सिक्स। हमें चाहिए ना होने की, और शुरू में याद करो क्या बताया था, होने की प्लस ना होने की प्रोबेबिलिटी बराबर कितना होता है वन होता है, ये ना होने की है, तो हमें चाहिए ना होने की, तो ना होने की प्रोबेबिलिटी क्या बनेगी तुम्हारी, वन माइनस होने की प्रोबेबिलिटी, वन माइनस होने की संभावना, पी के ऐसे वन माइनस होने की प्रोबेबिलिटी, तो one minus one by six कितना हो जाएगा फाइव बाई सिक्स। क्लियर है। चलो क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो फटाफट क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है कि एक पासा दो बार फेंका जाता है, फिर देखो क्रम आ गया, एक पासा दो बार फेंका जाता है। यहाँ या, ये सब सवाल जो है बर्नौली की प्रमेय से ही होते हैं, इनकी प्रमेय जो है आप देख लेना, पढ़ लेना, कहीं गूगल पे डालना बर्नौली प्रमेय प्रोबेबिलिटी के लिए, तो आपको फार्मूला दिखेंगे ज़बरदस्त वाले कि एन सी आर फिर पी इंटू क्यू की पावर, यानी सब थ्योरम्स हैं पूरी, होने की प्रोबेबिलिटी, ना होने की प्रोबेबिलिटी, फिर मल्टीप्लस कितने इवेंट्स होंगे, मतलब एन से गुणा होता है, ये सब कंडीशन है, फार्मूला देख के डर जाओगे, इसलिए प्रैक्टिकल से समझ लो, क्योंकि प्रोबेबिलिटी क्या है, प्रैक्टिकल है। तो मैं फिर बताऊं, दो तरीके के प्रैक्टिकल होते हैं, दो तरीके के प्रयोग होते हैं। एक होता है जो फिक्स होता है, एक होता है जो फिक्स नहीं होता है, फिक्स नहीं होता है। अब फिक्स कौन होता है? जैसे मान लो H है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा, जो भी इसमें परमाणु क्रमांक परमाणु भार जो भी होता हो, तो H2O बनाता है, समझ गए ना। अमोनिया बनाना है तो NH3 के लिए आपको नाइट्रोजन लेना है, एन एच, एन और एच मिलके ही अमोनिया बनेगा, समझ गए। H2SO4 लेना है तो सल्फर लेना है, ऑक्सीजन लेना है, हाइड्रोजन लेना है, मतलब ये फिक्स है। ये नहीं कि नहीं लेंगे तभी वो H2SO4 बन जाएगा, नहीं, सल्फ्यूरिक एसिड बन जाएगा, नहीं नहीं, जो फिक्स नहीं होती है वो होता है सिक्का उछाला। अब सिक्का उछाला हेड भी हो सकता है और टेल भी हो सकता है। तुम तैयारी कर रहे हो, सिलेक्शन हो सकता है, परेशान ना होना। नहीं भी हो सकता है तो कब? जब पढ़ोगे नहीं ध्यान से, ठीक, पढ़ोगे तो सिलेक्शन हो सकता है, लेकिन बहुत रेयर केस है नहीं होने का, ठीक। बट कंडीशन जी, इंटरव्यू देते हो, सिलेक्शन होने की भी संभावना है, वो तुम्हारे हाथ में नहीं है, बट रिएक्शन आपके हाथ में है, आप जो चाहो मिला दो। शरबत बनाना आपके हाथ में है, चाय बनाना आपके हाथ में है, ये सब क्या है, फिक्स प्रैक्टिकल होते हैं। खाना बनाना आपके हाथ में है, है ना। जो चीज़ें आपके हाथ में नहीं होती हैं उन्हीं को हम प्रोबेबिलिटी बोलते हैं, उन्हीं को हम प्रोबेबिलिटी बोलते हैं, ध्यान रखना। अब देखो, एक पासा दो बार फेंका जाता है तो कम से कम एक पर चार, कम से कम एक पर चार आने की प्रोबेबिलिटी, कम से कम एक पर चार। अब दो पासा फेंक रहा है ये, तो कम से कम एक पर चार बोला है, ठीक है। और दूसरा पासा मान लो ये फेंका है, अब ये सब पासे हैं भैया, है ना, ये पासा तो बोला कम से कम एक पर, कम से कम एक पर चार, तो इस पर अगर मान लो ये एक है तो यहाँ क्या है, चार है, तो इस पर, इस पर एक पर चार कर दिया, कम से कम एक पर चार। अब देखो कितनी कंडीशंस हो सकती है, वो ध्यान समझना। जैसे मान लो यहाँ कोई भी हो सकता है, इस पर हमने एक पर चार फिक्स कर दिया, एक पर चार क्या कर दिया, कम से कम एक पर चार। अब यहाँ चार फिक्स कर दिया तो यहाँ कितनी हो सकती है, चार के साथ एक हो सकता है, चार के साथ दो हो सकता है, चार के साथ कितना तीन हो सकता है, चार के साथ कम से कम है तो चार के साथ चारों हो सकता है। तो कुल कितने आउटकम्स हो गए, छः हो गए। कुल कितने हो गए, छः हो गए। तो छः हो गए तो छः बटा छत्तीस कितना होता है, एक बटा छः होता है। बात समझ गए। तो अब देखो, तो पाँच, अब समझना, तो कम से कम क्या बोला है, एक पर क्या बोला है, कम से कम एक पर क्या बोला है, कम से कम। अब देखो कम से कम बोला है, अब कितना बढ़िया सुंदर सवाल है। अभी मैंने बताया कि एक पासा दो बार फेंक, एक साथ नहीं फेंक रहा है, देखो मैंने डायग्राम गलत बना दिया। एक पासा है, पासा दो नहीं है, पासा कितने हैं, पासा एक है।
पासा कितना है, पासा एक है। अब इसको दो बार फेंक रहा है, इसको दो बार फेंक रहा है। अब देखो तो दो बार फेंकता है तो पहली कम से कम एक पर चार, तो एक पर कम से कम चार चाहिए, तो पहली बार फेंका तो एक पर चार चाहिए कम से कम, तो ले लो एक पर चार होगा एक बटा छः होगा, और कम से कम चाहिए तो वन माइनस एक बटा छः कर दो, एक पर चार ना आने के लिए लो, कम से कम एक पर चार चाहिए, तो ऐसी कंडीशन होंगी पाँच बटा छः होंगी। अब देखो तो दो बार फेंक रहा है तो दो बार मतलब क्रम है, जहाँ क्रम वहाँ गुणा होगा, तो फाइव बाई सिक्स गुणे फाइव बाई सिक्स कितना हो गया बताओ, ये हो गया तुम्हारा पच्चीस बटा कितना छत्तीस हो गया, पच्चीस बटा कितना हो, तो कम से कम एक पर चार आने की प्रोबेबिलिटी, तो कम से कम एक चार आने की प्रोबेबिलिटी। ये चीज़ अच्छा देखो फिर से समझो, हम चाहते हैं कि आप ज़िंदगी में भूलो नहीं सवाल। जैसे ये पासा है और इजी लैंग्वेज में बताना चाहते हैं, अब बर्नौली प्रमेय अगर यहाँ लिख देंगे ना तो आप लोग परेशान हो जाओगे। प्रोबेबिलिटी आपको रियल में पढ़ा दी जाए जो किताबों में लिखी है उससे आपका भेजा उड़ जाएगा। इसलिए जो लैंग्वेज हम बोल रहे हैं ये बहुत ही हमने उसको समझ करके आपको ऐसी लैंग्वेज बोल रहा हूँ कि आपको कभी पेपर में दिक्कत ना आए। देखो एक पासा दो बार फेंका जाता है, दो पासे एक साथ नहीं, तो मतलब एट रैंडम नहीं बोला है, एट रैंडम नहीं बोला है, तो मतलब क्रम है, मतलब क्या है, क्रम है, जहाँ क्रम है वहाँ गुणा होता है। मैं फिर बोल दिया हूँ, एक पासा दो बार फेंका जाता है तो पहली और कम से कम एक पर चार आने की प्रोबेबिलिटी, तो एक पर चार ना आने की प्रोबेबिलिटी कितना होगा, एक बटा छः होगा। अच्छा कम से कम चार, एक पर चार आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगा, तो एक कम से कम एक पर चार आने की फाइव बाई सिक्स होगी। बस एक ही कंडीशन होगी, इसमें नहीं होगा, है ना, कम से कम एक पर चार, तो एक पर चार हो सकता है, इस पर भी हो सकता है, इस पर हो सकता है, तो कम से कम एक पर चार आने की प्रोबेबिलिटी, है ना, कम से कम एक पर चार आने की प्रोबेबिलिटी किसी एक पर हो सकता है, तो नहीं होने का है फाइव बाई सिक्स, दूसरा है नहीं होने का है फाइव बाई सिक्स, तो ये नहीं होने का आया है, ये किसका आया है, नहीं होने का आया है, तो होने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, तो होने की संभावना हो जाएगी। अब देखो संभावना, संभावना, संभा संभावना, ठीक, होने की संभावना। अब देखो ये जो फाइव बाई सिक्स है ये क्या है, ना होने की है, ये क्या है, ना होने की है, क्योंकि एक पर एक ही कंडीशन होगी, चार एक बार आ गया तो एक ही बटा छः हुआ ना, तो ना होने की फाइव बाई सिक्स हो गई, और दोनों क्रम ले लिया तो पच्चीस बटा छत्तीस हो गई क्या, ना होने की, तो होने की हो जाएगी वन माइनस पच्चीस बटा छत्तीस बराबर ग्यारह बटा छत्तीस। बहुत बढ़िया सवाल है, इसको ध्यान से पढ़ना, हल्के मत लेना इसको, अच्छे से समझो इसको कि कम से कम एक पर चार आने की प्रोबेबिलिटी मतलब चार ना आने के लिए फाइव बाई सिक्स, अगली बार भी फाइव बाई सिक्स हो गया पच्चीस बटा छत्तीस, क्रम है मतलब गुणा है। अब यहाँ N E upon N S ना ढूंढना, यहाँ बर्नौली की प्रमेय लगती है ऐसे क्वेश्चंस में, जो बहुत खतरनाक फार्मूला है, एक बार गूगल पे देख लेना, पता चल जाएगा आपको कैसा होता है। ठीक, खुद ही कहोगे सर यही बहुत अच्छा आप समझा दिए हो ना, इसके सोल्यूशन तुमको ढंग के मिलेंगे। देखो इधर सब जो है रियल मैथ पे मिलते हैं सोल्यूशन। बारह देखो, दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं तो दोनों पर आई संख्या का गुणनफल सम संख्या होने की प्रोबेबिलिटी, दोनों पर आई संख्या गुणनफल सम संख्या। अब सम संख्या क्या होगी भैया, तो दो पासे एक साथ एट रैंडम बोल दिया, ठीक है। तो जब एट रैंडम भैया बोल दिया है तो बहुत ध्यान समझना जरा आप, ये एक पासा है और दूसरा पासा ये है, ये दो पासे हैं, ये दूसरा पासा है। अब बोला है कि एट रैंडम इसको फेंका गया है तो सम संख्या चाहिए गुणनफल। तो अगर यहाँ तुम एक लेते हो तो यहाँ तुम क्या सक, ले सकते हो, इधर इधर दो हो सकता है, एक गुणे तीन दो है, एक गुणे चार है, सम संख्या चाहिए ना, एक गुणे छः है, सम गुणनफल क्या चाहिए तुम्हें, सम संख्या। तो यहाँ दो आ जाएगा, इस पर एक, यहाँ दो, यहाँ एक, यहाँ चार, तो यहाँ एक, यहाँ छः, तो यहाँ कितना हो जाएगा, यहाँ कंडीशन बनेगी तुम्हारी तीन। अगर दो इधर लेते हैं तो दो किसी से करोगे तो कितनी बनेगी कंडीशन, कुल छः बनेगी। बात समझ गए? तो आपकी ऐसी कंडीशंस बनती हैं क्योंकि हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए गुणा, है ना। अब देखो इसमें ऐसा क्या क्वेश्चन है, समझो मेरी बात। अगर आपका मैथ अच्छी होगी, आपकी क्वांट अच्छी होगी, तो ये क्वेश्चन आप सोच ले जाओगे कि अगर आपका वन ऑड नंबर लोगे तो ऑड पर कंडीशंस कितनी बनेगी, तीन बनेंगी, और इवन पे लोगे तो कंडीशन कितनी बनेंगी, छः बनेंगी। अगर आपके दिमाग में अगर क्वांट अच्छे से तैयार है तो क्यों ऑड पर तीन कंडीशन क्यों बने, क्योंकि एक लोगे ना तो इवन नंबर लाने के लिए या तो होता है ऑड गुणे क्या इवन, ऑड गुणे इवन बराबर क्या होता है, जैसे वन इंटू टू कितना आएगा, टू आएगा। लेकिन अगर इवन लेते हैं, अगर मान लो ऑड इंटू इवन तो तीन है गुणे दो तभी छः होगा, तो ऑड के साथ तुम्हें इवन लेना है। लेकिन अगर आपने किसी भी नंबर को जैसे लिया तुमने इवन इंटू, अगर ऑड इंटू ऑड है, जैसे दो लिया, इधर दो आया, इधर तुम दो को किसी कंडीशन, मतलब इधर तुम्हारा ऑड है, इधर लेकिन इवन लेना, एक पर ऑड है, एक पर ऑड है तो दूसरे पर इवन कोई नंबर इवन लेना पड़ेगा। तो समझो मेरी बात, जैसे मैंने कहा कि ये डाइस है, मान लो ये वाला डाइस है, अब इस पर तुम्हें जो है सपोज that ये डाइस है और दूसरा ये डाइस है, दूसरा जो है ये डाइस है। अब मान लो, अब मान लो कि यहाँ तुम्हें इस पर तुम्हें ऑड नंबर लेना है, तो इस अगर मल्टीप्लाई तुम्हें इवन लाना है, मल्टीप्लाई क्या लाना है, इवन लाना है, तो इस पर ऑड लोगे तो यहाँ तुम्हें इवन लेना पड़ेगा, इस पर क्या लेना पड़ेगा, इवन। तो ऐसी सिर्फ तीन कंडीशंस होंगी, ऑड पर तो एक ऑड है, तीन ऑड है और पाँच है, तो एक पर इस पर तीन कंडीशंस होंगी, इस पर भी तीन कंडीशंस होंगी, इस पर भी तीन। कौन सी तीन होंगी, या तो एक गुणे दो होगा, या एक गुणे चार होगा, या एक गुणे छः होगा। एक गुणे पाँच पाँच हो जाएगा ना, तो हमें सम संख्या चाहिए, सम संख्या इवन नंबर चाहिए, तो इस पर तीन। और इवन नंबर इधर अगर इधर हमें अगर इवन नंबर हो जाए, इधर क्या हो जाए इवन, तो छः कंडीशन होगी। इवन ले लोगे तो दो लिया तो कोई भी ले लो इससे, एक दो तीन चार पाँच छः गुणा करोगे तो इवन संख्या ही आएगी। तो इवन पर यहाँ भी छः होगी, यहाँ भी छः, यहाँ भी छः, तो ये कितनी हो गई, तीन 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 तीन, कितना हुआ, नौ हुआ, यहाँ अठारह हुआ। कुल कंडीशंस कितनी हो गई, कुल कंडीशन सत्ताईस हो गई। मतलब जो हमें चाहिए, जैसे प्रोबेबिलिटी चाहिए एट रैंडम है ना, तो प्रोबेबिलिटी ये चलेगी। तो एनी हो गया, ये ये क्या हो गया बेटा, ये हो गया एनी। एन एस क्या हो गया, छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, नौ तिया छत्तीस, कितना उत्तर होगा, तीन बटा चार। आया समझ में? बहुत बढ़िया सवाल है, मजा आ रहा होगा आपको। दो पासे एक साथ, अगर एक साथ मतलब एट रैंडम क्या लगेगा, प्रोबेबिलिटी। अगर अलग अलग है तो क्या चलेगा, गुणा या बर्नौली की प्रमेय। ध्यान समझना, मैं बार बार बोल दिया हूँ। और यहाँ बोला है सम संख्या आनी चाहिए गुणनफल, तो यहाँ अगर ऑड नंबर लोगे, एक पासे पर अगर ऑड नंबर लोगे तो दूसरे पासे पर हमें इवन नंबर ही लेना होगा। अगर हम पहले पासे पर इवन नंबर लेते हैं तो दूसरे पासे पर कोई भी नंबर ले सकते हैं। तो कुल संख्याएं होती हैं छः, जिसमें तीन होती हैं ऑड, तीन होती हैं इवन। तो इस पर क्या होगा, तीन की पावर कितना हो जाएगा, तीन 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 छः, तीन दो कंडीशन तीन नौ हो गया, तीन या तीन तीन जोड़ दो, तीन तीन तीन, और इस पर क्या होगा, छः छः छः, तो छः तिया अठारह और तीन तिया नौ, अठारह नौ सत्ताईस, और कुल कंडीशन दो पासे हैं तो छः की पावर दो कितना हो जाएगा, छत्तीस। ये इसका उत्तर हो जाएगा तीन बटा चार। क्वेश्चन नंबर तेरह और मेरा देखो, यदि एक सिक्का उछाला जाता है और एक पास और, ये तो कितना अच्छा है, यदि एक सिक्का उछाला जाता है और एक पासा फेंका जाता है, और मतलब होता है गुणा, प्लस नहीं होता है और क्या मतलब, तो एक पर हेड, सिक्के पर हेड और पासे पर तीन, तो हेड मतलब होता है एक ही सिक्का है, तो एक कंडीशन हुई बटा दो हुआ, ठीक। फिर गुणा, सिक्का पासा में एक है बटा कितना, छः हुआ, तो कितना हो गया, एक बटा बारह। अब देखो एक सिक्का उछाला जाता है और एक पासा उछाला जाता है, दोनों स्वतंत्र घटनाएं हैं, मतलब गुणा चलेगा बीच में, ये सिक्के के लिए, ये पासे के लिए, दोनों एक साथ है तो कितना हो गया, एक बटा बारह। क्लियर। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गजब का सवाल। दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं तो एक पर दो का गुणनफल और दूसरे पर तीन का गुणनफल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। बहुत बढ़िया सवाल। देखो ये मान लो पासा है, ठीक है, ये मान लो क्या है, ये पासा है, ये, और ये पासा है, है ना, ये पासा है, एक छोटा पासा एक बड़ा पासा। अब देखो दो पासे एक साथ एट रैंडम बोला है, क्या बोला है, एट रैंडम, क्या बोला है, एट रैंडम।
एट रैंडम, है ना। जब एट रैंडम बोला है तो समझो मेरी बात को, तो एक पर दो का गुणनफल और दूसरे पर तीन का गुणनफल हो। अब समझना, अगर हमने इस पर लिया है, सपोज that इस पर लिया है हमने दो का गुणनफल, मतलब लिया है इस पर मान लो दो लिया है, तो इसके पे क्या आना चाहिए, इस पर तीन आना चाहिए। इस पर दो लिया है, इस पर दो फिक्स हो गया, तो इस पर तीन हो गया, इस पर क्या हो सकता है, छः हो सकता है। इस पर दो है, इस पर तीन, इस पर छः हो सकता है। इस पर हमने चार लिया है अगर, तो यहाँ क्या हो सकता है, यहाँ भी वही कंडीशन हो सकती है, या तो तीन हो सकता है या तो छः। एक पर दो गुणनफल और दूसरे पर तीन का गुणनफल होता है। मतलब इस पर अगर मान लो, है ना, एक पर कितना है दो गुणनफल, मान लो एक पर दो, तो कितनी कंडीशन बनेगी, मान लो इस पर तीन है, इस पर कितना है, मान लो तीन है, इस पर क्या हो सकता है छः, इस पर क्या दो के साथ क्या हो सकता है तीन, और दो के साथ क्या छः। ऐसे ही चार के साथ क्या हो सकता है, यहाँ पे तीन, यहाँ पे कितना छः, ऐसे यहाँ पे छः के साथ क्या हो सकता है। ऐसे कंडीशंस बनानी है आपको। बात आई समझ में? सोचने वाली चीज़ें होती हैं इसमें, दिमाग आपको लगाना है सोचने वाली, है ना। तो इसमें आपको क्या करना है, इसको ध्यान समझो कि अगर हम पहले दो लिए, एक ही चीज़ समझ लो अच्छे से, देखो इसको अच्छे से समझ लो, एक ही सवाल तो बचा है, बस पंद्रह ही सवाल हैं। अब देखो, अगर हम पहले पे दो लिए हैं तो इस पे तीन ले सकते हैं, इस पे दो लिए हैं इस पे छः ले सकते हैं, इस पे चार हो सकता है, इस पे तीन हो सकता है, इस पे चार हो सकता है, इस पे छः हो सकता है, इस पर जो है छः हो सकता है, इस पर भी छः हो सकता है, इस पर तीन भी हो सकता है, छः और तीन भी हो सकता है, इस पर जो है छः और छः भी हो सकता है। तो दो दो चार दो कितनी कंडीशन हो गई, कुल कंडीशन हो गई छः। ये वाली रिवर्स हो सकती हैं, ये ये क्या हो जाएंगी, ये पलट सकती हैं। तो पाँच प्लस पाँच हो गया, और ये कॉमन होती है कंडीशन, तो ये क्या हो गई प्लस एक हो गई, कुल कितनी हो गई पाँच पाँच दस एक ग्यारह, तो ग्यारह बटा कितना छत्तीस, ये उत्तर हो जाएगा इसका। फिर समझा दें एक बार, देखो मैं जान गया हूँ नहीं समझ पाए हो। दो पासे एक साथ फेंक रहा है, दो का गुणनफल, इस पर अगर दो है तो यहाँ पे तीन, अब बताओ यहाँ दो तीन हो सकता है, फिर दो और छः भी तो हो सकता है, दूसरी ये फिर कंडीशन क्या बनेगी, दो का पहाड़ा इधर चार ये तीन हो सकता है। अच्छा पहले पर तीन अथवा क्या हो सकता है, पहले पे तीन इस पे दो हो सकता है, पहले पे छः दूसरे पे दो हो सकता है, पहले पर दो दूसरे पे छः हो सकता है, तो ये तो रिवर्स हो रही ना, इस पे तीन इस पे चार हो सकता है, है ना। अब मान लो इस पे छः हो गया, दो दूनी चार, तो इस पे छः है तो यहाँ पे तीन हो सकता है, अब छः है तो छः हो सकता है, यहाँ पे तीन और छः हो सकता है, लेकिन छः और छः अब नहीं हो सकता है, तो दो पे कितनी, दो का तीन छः, अब चार पर तीन और चार पर छः भी तो हो सकता है, तो यहाँ छः और चार हो सकता है, तो कुल कितनी हो गई दो दो चार है ना, ये तुम्हारी पाँच, ये तुम्हारी पाँच, पाँच पाँच दस और एक कॉमन। अब इसको रिवर्स नहीं करेंगे छः और छः, क्योंकि छः दोनों बराबर नंबर है ना, तो पाँच पाँच दस से कितना हुआ ग्यारह, तो ग्यारह बटा छत्तीस। थोड़ा थोड़ा कभी दिमाग ऐसे भी लगा लिया करो, है ना, दो का गुणन, क्योंकि सवाल ही क्या है, ये सब ऐसा ही में ऐसे ही पूछता है, दिमाग लगा के लगाना आप वहाँ पे। और आज का आखिरी क्वेश्चन है पंद्रह, कह रहा कि दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं तो दोनों संख्या के योग का अभाज्य होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। मतलब हमें प्राइम नंबर चाहिए, अभाज्य चाहिए। देखो ये सब चीज़ें जो है रटना नहीं समझना बेटा, है ना, क्योंकि पेपर में इन सवालों को लगा के आना है आपको और दरोगा बनना है आपको, क्योंकि हमारी आपके साथ शुभकामनाएं हैं, भगवान करें आप दरोगा बन के आएँ। ठीक, अब देखो अभाज्य, अभाज्य क्या होती हैं, जो प्राइम नंबर होते हैं। अभाज्य क्या होती हैं, जो प्राइम नंबर होते हैं। अब देखो प्राइम नंबर होते हैं तो सम क्या चाहिए हमें, योग चाहिए। अब मान लो यहाँ पे तुम्हारा एक हो गया, यहाँ पे एक है, तो यहाँ पे क्या क्या हो सकता है, एक एक हो सकता है दूसरे पे, तभी तो जोड़ दो होगा। देखो पहले एक अगर यहाँ हुआ तो दूसरे पर एक हो सकता है ना, इस एक है तो यहाँ पे तीन नहीं हो लेंगे, अब दो ले सकते हैं। यहाँ एक है तो इस पर कितना होगा, चार ले सकते हैं, और एक है तो यहाँ पे छः ले सकते हैं, पाँच नहीं ले सकते हैं, तो सात ये अभाज्य होते हैं। तो कुल कंडीशन कितनी हुई, चार हुई। ऐसे ही जब यहाँ दो होता है तो यहाँ क्या ले सकते हो, इस पर एक ले सकते हो, यहाँ दो है तो इस पर क्या ले सकते हो, तीन ले सकते हो, इस पर दो है क्या लोगे, इस पर पाँच ले सकते हो। तो कितनी कंडीशन हो गई, यहाँ तीन कंडीशन हो गई, यहाँ चार कंडीशन हो गई। बात समझ गए, चार तीन कितना हो गया, सात हो गई। अब जो है जब तीन लोग इस पर तो यहाँ क्या ले सकते हो, इस पर एक ले सकते हो, नहीं दो ले सकते हो, हाँ दो ले सकते हो, तीन दो पाँच, तीन दो पाँच, इस पर तीन, इस पर चार, है ना, और तीन एक नहीं ले सकते हो, तीन दो ले सकते हो, तीन तीन नहीं ले सकते हो, तीन चार ले सकते हो, तीन पाँच नहीं ले सकते हो, तीन छः नहीं ले सकते हो। कितनी कंडीशन हुई, दो। ऐसे ही इस पर चार, उस पर एक ले सकते हो, इस पर चार, उस पर दो नहीं, तीन ले सकते हो, इस पर चार, उस पर पाँच नहीं ले सकते हो, उस पर चार छः नहीं, इस पर दो कंडीशन होंगी। ऐसे ही पाँच पे बनेगी, इस पर पाँच तो उस पर कितना, एक नहीं ले सकते हो, दो ले सकते हो, पाँच के साथ क्या ले सकते हो, तीन नहीं, चार नहीं, पाँच नहीं, पाँच पाँच दस, पाँच और छः ले सकते हो। तो कितनी दो कंडीशन हो गई। ऐसे ही छः के साथ कितनी होंगी, एक ले सकते हो, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पाँच ले सकते हो। तो आया और कितनी दो कंडीशन कितनी हो गई, दो दो चार, चार चार आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह दो पंद्रह, कुल कंडीशंस हो गई पंद्रह।
पंद्रह बटा कितना, दो पास से हैं छत्तीस, तीन पच्चे पंद्रह और तीन से काटा बारह, पाँच बटा बारह, ये उत्तर हो जाएगा। ये बर्नौली के प्रमेय से लगते हैं, बाकी फार्मूले होते हैं। तो आप इसको अभाज्य बोला है भैया, तो आपको ये आउटकम्स लेने पड़ेंगे। ये सवाल ऐसे ही लगते हैं, इनको आपको लगाना पड़ेगा और इनमें कोई ट्रिक ना सोचना, क्योंकि हर सवाल की फिर ट्रिक बनेगी। इसकी ट्रिक हम बना सकते हैं, तो ऐसी हम पचहत्तर ट्रिक हर सवाल की बना सकते हैं, तो आपको ट्रिक पेपर में भूल जाओगे। इसलिए अभाज्य का सम ऐसे दिमाग में रखो कि एक पर कितना बार हो सकता है, दो पर छः ही तो है नंबर, फटाफट जोड़ डालोगे सही हो जाएगा। ठीक है, बाकी हम दूसरा वीडियो बनाएंगे जब आप इसको सभी लोग शेयर करोगे, सभी लोग कमेंट करोगे और सभी लोग इसको जो है लाइक करोगे, तो मैं आपको प्रोबेबिलिटी का दूसरा ज़बरदस्त वीडियो बना के दूंगा, है ना। समझ में सभी को आ गया होगा, कोई दिक्कत किसी को नहीं रही होगी। चलिए, तो आज की क्लास आप सबको कैसी लगी आप सभी बताओ कमेंट करके, और इसको शेयर कर देना। हम लोग आपके साथ लगे हैं लगातार, और सभी बच्चों का यूपीएसआई में सिलेक्शन होगा अगर वो प्रोबेबिलिटी ढंग से पढ़ लेगा, क्योंकि बहुत सवाल यहाँ से पूछता है। और बैंक वाले बच्चे भी इसको बार बार देखें। आज अगर कोई आपको डाउट लगा हो तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो, और इस चैनल को सब्सक्राइब करा करो और इसको शेयर भी कर दिया करो, क्योंकि अभी हमें आपकी मदद की ज़रूरत है, है ना, आप लोगों की हेल्प की ज़रूरत है। धन्यवाद।